हम मतवाले खुद के रखवाले जीवन है फुटबॉल तितलियाँ तितलियाँ हम इठलाती बल खाती तितलियाँ सड़क है हमारा बाग तितलियाँ तितलियाँ।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम आकाश है। आप सभी का स्वागत है हमारे कार्यक्रम BACHON KI NAZAR SE में। यह कार्यक्रम आप तक Butterflies Broadcasting Children द्वारा लाया जाता है। दोस्तों, आज हमारी चर्चा का विषय है हमारी ज़िंदगी पर खाने का प्रभाव। आज हमारे चर्चा के मॉडरेटर हैं हमारे संजू भैया।
शुक्रिया आकाश मुझे यहाँ पर निमंत्रण देने के लिए और सभी श्रोताओं का स्वागत है BACHON KI NAZAR SE कार्यक्रम में। और आज की इस सभा में और आज के इस डिस्कशन में हमारा जो विषय है वो है जीवन और खाना, कैसे जो खाना है वो हमारे जीवन पर प्रभाव डालता है। इस डिस्कशन के लिए, इस चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद है निहारिका जी, बीएससीसी यानी Butterfly School of Culinary and Catering को लीड कर रही हैं, हेड कर रही हैं। साथ ही हमारे साथ बीएससीसी के छात्र मोनू, अभिषेक, रोहित और आकाश भी मौजूद हैं इस चर्चा के लिए। तो सबसे पहले हम निहारिका जी आपकी तरफ आते हैं और आपसे जानना चाहेंगे कि जीवन और खाना कैसे आपस में जुड़े हुए हैं।
शुक्रिया संजू जी। आज का चर्चा जिस पे हम कर रहे हैं ये मेरा बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और भोजन पकाना, भोजन के बारे में बात करना हर हर औरत को अच्छा लगता है। तो मैं सबसे पहले यही बोलना चाहूँगी कि भोजन और स्वास्थ्य क्यों ज़रूरी है। भोजन हमारे स्वास्थ्य के लिए सबको पता है बहुत ज़रूरी है। कौन सा भोजन, कैसा भोजन, इस बारे में हम आज बच्चों के साथ डिस्कस करना चाहूँगी। हर तरह का भोजन हम लोग खाते हैं। हर भोजन को पौष्टिक तत्वों के हिसाब से हमें खाना चाहिए। ये सबसे इम्पोर्टेंट की पॉइंट हम लोग बोलना चाहेंगे या हर किसी को यही बताना चाहेंगे कि भोजन खाना है तो हमें अपने पूरे पोषक तत्वों का ध्यान रखते हुए खाना चाहिए। पोषक तत्वों का मतलब है हमें उस खाने में जो भोजन की थाली हम परोसेंगे उसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा, प्रोटीन की मात्रा, फैट, विटामिन्स और मिनरल्स की मात्रा बहुत संतुलित आहार में हमें खाना चाहिए। हम गलती क्या करते हैं, हम सिर्फ अपना पेट भरने के लिए खाना खाते हैं। हम उस पेट भरे हुए खाने में या तो सिर्फ ज़्यादातर ऊर्जा की चीज़ें खाते हैं या हम बहुत ज़्यादा प्रोटीन या हम तला हुआ मसालेदार खाना खाते हैं। और मैं यही कहना चाहूँगी कि बच्चे बहुत ज़्यादा जंक फूड्स की तरफ ध्यान देते हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा तली हुई मसाले उन चीज़ों पे ध्यान देते हैं। तो उन चीज़ों के बारे में उन्हें हमेशा हमें ऑल्टरनेटिव सुझाव देते रहना चाहिए कि क्या आप लोगों को इसके बदले में दूसरी चीज़ क्या खाई जाए। तो आपको बच्चों, मैं यही बताना चाहूँगी कि हमेशा पौष्टिक तत्वों को मायने रखते हुए अपने खाने की डिश को सोचिए। अगर आप कोई भी चीज़ बाहर जाके भी बाज़ार में खा रहे हैं तो ये देखिए कि क्या ये मेरे को पूरी पौष्टिकता से दे रहा है या घर में मैं और और नई नई चीज़ों को कैसे प्रयोग कर सकते हैं और उसे अपने खाने को और पौष्टिक बनाएँ।
बहुत ही सुंदर बात निहारिका जी आपने कही और संतुलित आहार की बात करें तो जीवन अगर मोती है तो खाना धागा है जो पिरो के चलता है। मोनू, अब मैं आपसे भी जानना चाहूँगा कि आप भी इस विषय पर अपने विचार रखें और अपने दोस्तों से, अपने बाल सखाओं से अपनी बातें शेयर करें, साझा करें।
शुक्रिया संजू भैया, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो आजकल लोग हैं ज़्यादा कुछ ज़्यादा व्यस्त रहते हैं और वो उनको, उनके पास कोई टाइम नहीं रहता तो वो लंच नहीं कर पाते मतलब नाश्ता और वो पौष्टिक आहार नहीं ले पाते। उनको कुछ ऐसा ढूंढना चाहिए आसपास जो उनके पौष्टिक आहार में काम करे, जैसे कि बादाम खा लो, दलिया खा लो।
बहुत बढ़िया मोनू, तुमने पॉइंट उठाया कि आजकल हम खाने पे ध्यान नहीं देते, सुबह का ध्यान नहीं रहता, रात का ध्यान नहीं रहता, दिन का ध्यान नहीं रहता, तो अच्छी आहार जो है हमारे दिनचर्या को भी प्रभावित करते हैं और कहीं ना कहीं अगर हम अच्छा खाना खाएँगे तो हम एनर्जी से भी भरपूर रहेंगे और अपने दिन को अच्छे से बिता पाएँगे। आकाश, इसी लड़ी में, इसी कारवा में जो है आपसे भी हम सुनना चाहेंगे, जानना चाहेंगे कि इस विषय पर आप क्या सोचते हैं, आप क्या विचार रखते हैं।
हमारे सामाजिक जीवन में भी खाने का बहुत महत्व है। जैसे कि हम अपने दोस्तों के घर जाते हैं तो वह हमारा स्वागत खिला पिला कर ही कुछ करते हैं।
बहुत बढ़िया बात आपने उठाई कि समाज से जुड़ा हुआ ये खाना है, समाज से जुड़ा हुआ फूड है। और इसी कड़ी में रोहित आपसे भी जानना चाहेंगे, आकाश हम आप पे फिर वापस आएंगे और भी बहुत सारी बातें करेंगे, लेकिन रोहित अब आपसे जानना चाहेंगे कि इस विषय पर आप क्या सोचते हैं और किस तरह के विचार जो हैं आप अपने दोस्तों से, अपने भाइयों से साझा करना चाहेंगे।
धन्यवाद संजू भैया। मैं जंक फूड के बारे में बोलूँगा कि आजकल के बच्चे कैसे जंक फूड के प्रति आकर्षित होते जा रहे हैं। वो हरी सब्जियाँ, फल को छोड़ के किस तरीके से chowmein, momos, burger, junk food की तरफ जाते जा रहे हैं। उसी वजह से उनके हेल्थ पे भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। उनका फैट बढ़ता जा रहा है, स्टेमिना कम होता जा रहा है। अगर वो लोग इसी चीज़ को जूस, हरी सब्जियाँ, न्यूट्रिशन चीज़ें खाएं तो उनका शरीर काफ़ी अच्छा और काफ़ी प्रभावशाली भी दिखेगा।
रोहित, बहुत अच्छी बात। और इसी बात से निहारिका जी एक सवाल और यहाँ पर उठता है जो आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा। मेरे प्यारे प्यारे दोस्त, जो प्यारे प्यारे बच्चे हमें इस कार्यक्रम को सुनेंगे, उनको भी ज़रूर ये बात पता चली। जंक फूड की बात हुई है यहाँ पर, चाउमीन की बात हो रही है, मोमोज़ की बात हो रही है, <laughs> एक्स वाई जेड जितने भी जंक फूड्स हैं, ये किस तरीके से हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक है और अगर इनको खाना ही है तो कितनी लिमिट में हमें खाना चाहिए, ये ज़रूर आप प्रकाश डालें, इस पर रोशनी डालें।
जैसे मैंने कहा कि जंक फूड्स बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद हैं, इसके दो कारण हैं।
जंक फ़ूड ज़्यादातर अगर चाउमीन, मोमोज़ या मैगी या कुछ भी इस तरह की नूडल्स की बातें करें तो इनमें मैदा बहुत होता है और मैदा हमारे सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। मैदा एक सिंप्लीफाइड कार्बोहाइड्रेट है जो ज़्यादा जल्दी से जल्दी चीनी में बदलता है और आजकल आप देखेंगे कि बहुत सारे छोटे बच्चों को भी शुगर, डायबिटीज़ शिकायत हो रही है, शिकार हो रहे हैं और ये इसी वजह से हो रहा है कि हम जो ऊर्जा, जो अन्न का हम प्रयोग करते हैं उसमें हम गेहूँ, जौ, साबुत अनाज का कम प्रयोग करके मैदा या जितनी भी प्रोसेस्ड चीज़ें होती हैं उनको लेके आ जाते हैं। वो हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा तो पूरी करते हैं, पेट तो भराते हैं, लेकिन चीनी में बदल जाते हैं और हमारे एनर्जी लेवल्स को तो पूरा कर देते हैं, लेकिन हेल्थ वाइज वो हमारे हेल्थ को और ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। अब मैदा वाली चीज़ें आपको मना है, नहीं खानी चाहिए। अगर आपको खाना भी है, अगर मान लीजिए आपने हफ्ते में एक बार चाउमीन या आपको मोमोज़ या इस तरह की चीज़ें खानी भी हैं तो कोशिश करिए कि मैदे की जगह आप आटे का प्रयोग करें। आटा नूडल्स आते हैं बाज़ार में, वो प्रयोग करें। आटे के मोमोज़ भी बना सकते हैं और सब्जियों को भर के उसके साथ आप उसे भी टेस्टी वे में बना सकते हैं। चटनियाँ बच्चों को इसके साथ बहुत पसंद होती हैं। उन चटनियों की जगह आप बाहर जो चटनियाँ मिलती हैं उसकी जगह आप घर पे अच्छी पुदीना, धनिया डाल के, अच्छी इमली डाल के भी चटनियाँ बना सकते हैं। आप बच्चों को अपने स्वाद को बदलाव लाना ही पड़ेगा, दूसरे ऑल्टरनेटिव ढूँढने पड़ेंगे, क्योंकि जिस तरह से लाइफस्टाइल बच्चों का है, ड्यूरिंग कोविड भी बच्चे बाहर नहीं निकले हैं, बच्चों का एक्सरसाइज नहीं है, तो अगर बच्चे इसी तरह का खाने का प्रयोग करते रहेंगे तो उन्हें बहुत सारी बीमारियों के वो शिकार हो सकते हैं। और एक बात और कहना चाहूँगी कि बच्चों को नाश्ता बहुत ज़रूरी है और बहुत से बच्चे नाश्ता नहीं करते हैं। तो अगर मानसिक आपको अपना संतुलन बना के रखना है या आपको अपनी क्षमता एनर्जी की बना के रखनी है तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि नाश्ता बच्चे हों, बड़े हों और वर्किंग लोग हों, नाश्ता ज़रूर करके निकलें। और नाश्ते में हमेशा पौष्टिक चीज़ों का ध्यान रखें, जैसे कि अंकुरित दाल खा सकते हैं, चीला बनवा सकते हैं, दूध की कोई आइटम और एक फल खा के ज़रूर निकलें।
क्या बात है निहारिका जी, ये बच्चे जब इस बात को सुनेंगे तो वो कहीं ना कहीं मोटिवेट होंगे और प्रोत्साहन बढ़ेगा उनका कि ताकि वो जंक फ़ूड थोड़ा कम खाएँ। हम ये नहीं कहते बच्चों कि आप जंक फ़ूड ना खाएँ, आप खाएँ, लेकिन उसकी कंटिन्यूटी है, जो उसकी रेगुलरिटी है वो कम करें और कोशिश करें हफ्ते में, जैसा कि निहारिका मैम ने बताया कि आप हफ्ते में एक बार खाइए या दो हफ्ते में एक बार खाइए, बहुत अच्छा है। यहीं पर अभिषेक हमारे साथ मौजूद है। अभिषेक, आपसे भी हम जानना चाहेंगे इस विषय पर अपने विचार आप हमारे दोस्तों के साथ शेयर करें, साझा करें।
थैंक यू संजू भैया। मैं संतुलित आहार के ऊपर कुछ कहना चाहता हूँ, जो कि जो संतुलित आहार होता है हमारा, वो हमें शक्ति मतलब शक्तिशाली एक शरीर प्रदान करता है। जैसे कि अगर हम संतुलित आहार नहीं खाएँगे तो हमारे ऊपर जंक फ़ूड का बहुत गहरा असर पड़ेगा, जिससे कि हम अपने काम को पूरा नहीं कर सकते।
बिल्कुल अभिषेक, संतुलित आहार जीवन में बहुत ज़रूरी है और इसके बिना जो है हमारी सेहत भी कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ होती है, हमारी सेहत का भी नुकसान होता है। और यहीं पर एक बार फिर हम निहारिका जी आपकी तरफ आते हैं और एक्सपर्ट जो व्यूज़ है, एक्सपर्ट जो बातें हैं वो हमारे बच्चों तक ज़रूर जाएं। और यही चीज़ हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो बच्चे हैं, ख़ास तौर पे अगर हम बात करें छः साल से चौदह साल के बच्चों की, तो इस एज ग्रुप के बच्चों को किस तरीके के खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए या किस तरीके की फूड हैबिट्स अवेल करनी चाहिए?
जैसे आपने बताया छः साल से चौदह साल के बच्चों की उम्र जो होती है बहुत मानसिक और शारीरिक विकास के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। इस टाइम पे बच्चों को सबसे ज़्यादा अनाज और दालों का मिक्सचर करके खाना खाना चाहिए। अगर उनके तीनों टाइम के खाने में नाश्ता, रोटी, दाल, सब्जी हर एक मील में ज़रूर होनी चाहिए। दाल है, दाल का कोई माध्यम, दाल नहीं हो तो पनीर, अंडा, मांस मच्छी, चावल हो नहीं हो तो चावल की जगह साबुत अनाज का प्रयोग करें कि कभी वो उन्हें चावल खिलाएं, कभी जौ, कभी ज्वार, कभी बाजरा, क्योंकि यही एक टाइम है जब उनका टेस्ट बनता है, स्वाद उनका बनता है, तो वो आगे अपनी उम्र में खा सकते हैं। और इन सब में सबसे ज़्यादा पौष्टिक आहार, सारे विटामिन्स, आयरन और कैल्शियम जो इनको सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है इस एज में खेलने कूदने के लिए, उनकी हड्डियों के विकास के लिए, तो हमें बहुत ज़रूरत है कि हम जो भी उनका एक खाने का पोषण बनाएं उसमें दाल चावल के डिफरेंट डिफरेंट ग्रेन्स को हम यूज़ करें। खासकर कोशिश करें कि बच्चा दो टाइम फल तो खाए ही, अगर फल के साथ साथ वो दूध और दूध के बनी हुई चीज़ों का भी प्रयोग करे तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा।
निहारिका जी, आपकी जो बातें हैं बच्चों तक ज़रूर पहुंची होंगी और वो अपने जीवन में जो है, अपनी लाइफ में जो है पौष्टिक आहार, संतुलित आहार की तरफ अपने कदम ज़रूर बढ़ाएंगे।
आपको सुबह सुबह पार्क में जाके एक्सरसाइज करनी चाहिए।
मेरा यही दोस्तों के लिए संदेश है कि वो हमेशा अपने खाने में संतुलित आहार का ही उपयोग करें।
मेरा भी मेरे दोस्तों से अनुरोध है कि वो अपना भरपेट पानी पिए और ज़्यादा से ज़्यादा जूसों की तरफ बढ़ें।
मेरा आप सभी से यही अनुरोध है कि आप अपने खाने के लिए टाइम निकालें और आराम से बैठ के खाना खाएं।
बच्चों, जाते जाते मैं यही बोलना चाहूँगी, खाना हम सबके को खुश रखता है, खुशी खुशी खाओ, अच्छे से खाओ और संतुलित आहार खाओ।
आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।
दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी को आज का कार्यक्रम पसंद आया होगा। अब आपसे अगले गुरुवार तीन बज के पैंतालीस मिनट पर मुलाकात होगी 102.6 मेगाहर्ट्ज़ FM RAINBOW पर। तब तक के लिए नमस्कार।
हम मतवाले खुद के रखवाले, जीवन है फुटपाथ तितलियाँ तितलियाँ हम इठलाती बल खाती तितलियाँ सड़क है हमारा बाग तितलियाँ तितलियाँ।